डिग्री ऑफ Correlation में हमारे पास टोटल पांच डिग्री होती है। एक होता है परफेक्ट, जिसमें जो Correlation है वो जो वैल्यू आएगी वो एग्जैक्ट प्लस वन आएगी, प्लस वन ही वैल्यू आएगी, इसको बोलते हैं perfect correlation, perfect positive correlation. और जब माइनस वन आ जाए तो इसको बोलते हैं perfect negative correlation. But high correlation बोलते हैं जब आपके पास Correlation जो दो वेरिएबल्स है उसकी जो वैल्यू आ जाए प्लस 0.75 से प्लस वन के बीच में आ जाए, प्लस 0.75 से वन के बीच में आ जाए तो उसको बोलते हैं हाई Correlation. जबकि नेगेटिव Correlation मतलब मतलब इसमें भी हाई नेगेटिव Correlation होगा अगर माइनस जीरो पॉइंट सेवन फाइव से वन के बीच में आ जाए। मॉडरेट होता है जब 0.25 से 0.75 के बीच में आए, और नेगेटिव वाला बोलेंगे नेगेटिव मतलब मॉडरेट नेगेटिव Correlation होगा जब माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव से 0.75 के बीच में आ जाए। ओके, लो होगा जब 0 टू 0.25 के बीच में आता है। थ्योरी भी आती है इसलिए बता रहा हूं मैं, आपके एग्जाम में थ्योरी भी होती है इसलिए डिस्कस कर रहा हूं, तो इसलिए ढंग से समझ लो। <clears throat> लो नेगेटिव Correlation होगा जब 0 से लेके माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव के बीच में आ जाए, और जीरो Correlation या नो Correlation होगा अगर इनके बीच में कुछ भी रिलेशनशिप नहीं होती है तो उसको बोलते हैं जीरो Correlation. हाय एवरीवन, अगर आप क्लास 11 ट्वेल्थ या बीकॉम के स्टूडेंट हैं और आपके मन में कभी भी सीए करने का विचार आया हो तो आप ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी। ये एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है जहां आप फ्री में बहुत कुछ पढ़ सकते हैं।
अनअकैडमी ज्वाइन करने का मेरा मेन रीज़न ये था कि मुझे वहाँ पे एक तो टीचर का पढ़ाने का वे बहुत अच्छा लगा और वहाँ पे हमारे पास किसी हमें किसी एक टीचर पे डिपेंड कभी नहीं होना पड़ा कि अगर हमें उनके उनसे ही पढ़ना है तो उन्हीं से पढ़ना है। हमें अगर टीचर को स्विच करना पड़े, हमें किसी और टीचर से बैच अच्छा लगे पढ़ना, तो हम उनके पास जा सकते हैं पढ़ने के लिए।
तो डाउट कैसे होता है?
सर डाउट का टीचर का एक तो आप क्लास, अगर आप लाइव क्लास ज्वाइन करते हैं तो आप ऑन लाइव टीचर से बात करके चैट बॉक्स में, और अब न्यू फीचर ऐड हुआ था अनअकैडमी हम टीचर से ऑन माइक, हम सीधा क्लास ऑन लाइव क्लास में हम उनसे माइक पे भी बात कर सकते हैं।
हाँ, ये एक बहुत अच्छा फीचर है। कई बार ऐसा होता है कि टीचर कहीं बिजी हैं, एंगेज हैं, तो आपको एक ग्रुप मिलता है जिस ग्रुप में आप रह के बाकी बच्चे, let us suppose that आपको कोई डाउट है तो आप उस ग्रुप में पोस्ट करते हैं और बाकी बच्चे भी उसका रिप्लाई कर सकते हैं, या टीचर, नो डाउट टीचर तो बाद में रिप्लाई करेंगे। तो ये एक अच्छा फीचर है। आपके लिए गुड न्यूज़ है, अनअकैडमी पर स्टार्ट हो गया है Learning Festival जो 30 अप्रैल तक चलने वाला है। आप, आपके फ्रेंड्स या रिलेटिव्स चाहे क्लास एट्थ टू ट्वेल्थ में पढ़ते हों या फिर IIT, जेईई और NEET यूजी की तैयारी कर रहे हों, अनअकैडमी का 45 डेज का प्लस सब्सक्रिप्शन मात्र 299 में मिल रहा है। ये अमाउंट एक दिन के फास्ट फूड की पार्टी से भी कम है। इस प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको मिलता है live classes with top educators, 24/7 doubt solving, guidance for CBSE board preparation and personalised academic counselling. और हाँ, एक और बात, अगर आप सब्सक्रिप्शन के टाइम मेरा code VIJAY2022 use करते हैं तो आपको 20% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। तो है ना मजेदार? तो देर किस बात की, नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएं, सब्सक्रिप्शन लिंक पर क्लिक करें, subscribe now and get this golden opportunity. Karl Pearson coefficient of correlation, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये आर भी बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं जी, आर। आर से डिनोट करते हैं इसको। इसके कुछ मेथड है, मैं तीन मेथड्स की बात करूंगा आपसे। एक है deviation taken from actual mean. अगर एक्चुअल मीन से डेविएशन टेक करें तो R, R means what, Karl Pearson coefficient of correlation, R से डिनोट करते हैं। ये निकालने का फॉर्मूला होता है sigma small x small y, multiply करके इसका sigma, sigma means total, n standard deviation of x और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई, ये होता है जी। अब ये, ये जो स्मॉल एक्स है वो निकालने का फॉर्मूला होता है एक्स माइनस एक्स मीन, और जो स्मॉल वाई होता है वो निकालने का फॉर्मूला होता है y minus y mean. Now standard deviation of x होता है रूट में sigma x square upon n, और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई होता है रूट में sigma y square upon n. एक बात ध्यान रहे, सिग्मा वाई का स्क्वायर नहीं है, वाई स्क्वायर का सम है, एक्स स्क्वायर का सम है ये, ये वाई स्क्वायर का सम है, ये एक्स वाई का सम है, समझ गए? ये बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होती है कि सम का मतलब क्या है। यहाँ पे सम मतलब सिग्मा मतलब सम, सिग्मा मतलब क्या है, सम है। ये हमारा जो है Karl Pearson coefficient of correlation है। अच्छा, इसी में एक ये जो फर्स्ट बताया है, इसी का एक अगला पार्ट भी मैंने रखा है। ये तुम चाहते हो कि नहीं यार ये तो स्मॉल एक्स स्मॉल वाई निकाल के ना ये स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकालना पड़ेगा, बड़ी मुश्किल से तो सर पीछे हमने पीछा छुटाया स्टैंडर्ड डेविएशन से, आप दोबारा स्टैंडर्ड डेविएशन पे लेके आ रहे हो। कोई बात नहीं, ये है हमारे पास दूसरा तरीका। आप मत निकालो स्टैंडर्ड डेविएशन, इसको मैं बेस्ट वे बोलता हूं। बेस्ट वे इसलिए क्योंकि आपको इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं निकालना। तो सर पीछे वाला क्यों बताया आपने? पीछे वाला इसलिए बताया मेरे बच्चे क्योंकि पीछे वाले जो फार्मूला है उसमें कभी-कभी आपके जो क्वेश्चंस है उसमें शॉर्ट वैल्यूज आ जाती है, जिसमें आपको पता है क्या है, ये sigma x y n standard deviation of x और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई दे देंगे, बोलेंगे निकालो, कहां से निकालोगे फिर, समझ गए? ये जब ये डेटा दे रखा होगा, यहां पे सिग्मा एक्स वाई रूट में sigma x square, x square का सम और वाई स्क्वायर का सम, ये मल्टीप्लाई करना है आपको। यहां पे भी वही मतलब है, स्मॉल एक्स का मतलब x minus x mean, small y का मतलब है वाई माइनस वाई मीन। ये बेस्ट वे है। नाउ इसके बाद है कोवेरियंस। कोवेरियंस यहीं पे समझ लो, कोवेरियंस जो होता है, ये देखो, ये जो स्टार्टिंग में फॉर्मूला पढ़ा सिग्मा एक्स वाई Sigma X Y upon N, ये जो होता है ये कोवेरियंस होता है। क्या होता है ये? कोवेरियंस। देखो ना, sigma X Y upon N क्या कहलाता है ये? कोवेरियंस। यहाँ पे एक्स जो होता है small x, x minus x mean और small y, y minus y mean. ये तो बात रही मेथड वन की। जो दूसरा मेथड है अब ये बात करते हैं, बट इससे पहले अगर आर की वैल्यू जीरो आ जाए नो Correlation. और मजे की बात और राज की बात बता रहा हूं, आर की वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में ही रहेगी, आगे नहीं जाएगी। अगर आगे आ गया तो गलत है, अनर्थ कर दिया तुमने, समझ गए जी। वैल्यू आगे और पीछे नहीं जाएगी, प्लस वन और माइनस वन के बीच में ही रहने वाली है। अभी देखेंगे हम प्रैक्टिकल करेंगे तो। दूसरा है मेथड हमारे पास डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड में फॉर्मूला होता है सिग्मा एक्स वाई। सर इससे भी बड़ा कोई फॉर्मूला होता तो बता देते आप मुझको, कोई बात नहीं, इससे भी बड़ा है, अभी दिखाऊंगा, डराऊंगा, चिंता मत करो। Sigma X Y minus sigma X into sigma Y upon N, फिर ये रूट क्या है जी, ये ये क्या दे रखा है जी, root sigma X square minus sigma X का स्क्वायर अपॉन एन, एन नहीं है। अभी पीछे एक बच्चे को क्वेश्चन करने को दिया सिग्मा एक्स अपॉन एन का, ले बेटा पूरा स्क्वायर लगा दे, मतलब फ्री में बट रहा है, लगा दे स्क्वायर कुछ भी। ये सिग्मा एक्स, एक्स के सम का स्क्वायर अपॉन एन, ये sigma Y minus sigma Y का स्क्वायर अपॉन एन, ठीक है।
सर वाई का स्क्वायर होगा ना सिग्मा वाई का। यहाँ पे यहाँ पे
सिग्मा वाई, हाँ हाँ सही कह रहे हो, यहाँ पे छोटी सी गलती हो गई है हमसे, कहाँ गया जी, <clears throat> ये रह गया, ये लीजिए, लिख दूं,
हाँ कितना दूर
ये लीजिए, ठीक। आगे deviation taken from assumed mean, अब डर लगा, उससे तो बड़ा ही है। हाँ, ये जहां पे हम देखो इस बिल्कुल सेम मिलता जुलता है, ये एक्स और वाई है, एक्स और वाई की जगह डी एक्स डी वाई लिख दिया, तो देखो डी एक्स डी वाई का sum minus sigma D X sigma D Y upon N, sigma D X का square minus sigma D X upon N, sigma D X का स्क्वायर अपॉन एन, फिर ये क्या है सिग्मा डी स्क्वायर वाई या डी वाई, ये मतलब ये नाम है, डी वाई एक ही नाम है, ठीक है, जैसे मेरा Vijay Adarsh एक ही नाम है, ऐसे ही डी वाई एक ही है, समझ गए। माइनस सिग्मा डी वाई इस पूरे का square upon N. D X का मतलब है X minus A X, X minus A X, A X मतलब क्या है, एज्यूम मीन है, एक्स में से चूज करना है।
ये बड़ा वाला है।
ऐसी D Y, Y minus A Y, ये वाई जो है थोड़ा ऊपर करके लिख दिया, भैया तू नीचे आ जा, चल, ये नाम है इसका ए वाई, ये जैसे ए एक्स है, ये भी इसका क्या है, नाम है, तो ए वाई क्या है, एज्यूम मीन है, और वाई में से चूज करना है। आप कुछ पूछ रही थी,
वो कह रहे वो एक्स छोटा वाला है
ये सब छोटे वाले हैं, ठीक है। ये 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 एक्स बड़े वाला है, ये वाला, ये एक्स बड़े वाला है और ये वाई बड़े वाला है, ठीक है जी। बहुत सावधानी से इन सब चीजों को लिखना भी है और नोट भी करना है, आप ऐसे ही नहीं करना, ठीक। घर से क्या करना है, जितने भी कॉन्सेप्ट्स जो आज हमने आपसे डिस्कस किए हैं, घर से आपको वो सभी के सभी कॉन्सेप्ट्स रिवाइज करने हैं। कर लोगे? ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आज वाली क्लास को आपने एंजॉय किया होगा, है ना जी? मजा आ गया? और कैसा लगा? मिलेंगे नेक्स्ट में, तब तक के लिए all the best, take care, जय हिंद, जय भारत।